हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जो दो बजे के आसपास अपलोड हुआ था, जरूर इस वीडियो को देख लेना। आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन के लिए सात बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि बाजार में हलचल क्रिएट कर सकती है। इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो SMKC इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल भी है FREE Stock Market CLASSES, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल को भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल को भी अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो चलिए उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। तो चलिए फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो कल के दिन के हिसाब से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है जो कि आप लोग चाहो तो अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो, स्टडी करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है। सो, कौन से सेक्टर से है, कौन से इंडस्ट्री से बिलोंग करता है, तो दोस्तों semiconductor. आप सभी लोगों को पता है semiconductor का जो डिमांड है, चीप शॉर्टेजेस कैसे यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहे हैं। अभी इससे रिलेटेड मुझे कोई और अपडेट देने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ टाटा पावर, टाटा पावर भी आप लोगों ने देखा होगा बारह साल पिछले टाइम से सिर्फ और सिर्फ डाउन चला जा रहा था, बट पिछले बारह महीने में इतना कमा के दिया कि जितना बारह साल का लॉस था वो सब कुछ रिकवर होकर प्रॉफिट हुआ है। बताने का मकसद क्या है कि semiconductor के भी बिजनेस में अभी हम लोग को उसी प्रकार का बूम देखने को मिल रहा है एंड इसके चलते semiconductor के जो शेयर्स हैं उनमें भी हम लोग को इसी प्रकार की तेजी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो इसीलिए कल के दिन की बात करें, semiconductor वाली जो कंपनी है वो अपने नंबर पेश करने जा रही है, तो पूरे बाजार का फोकस उस कंपनी के ऊपर जरूर यहाँ पे रहने वाला है। सो, कौन सी कंपनी है, तो चलिए उसी कंपनी के नाम के ऊपर आ जाते हैं। कंपनी का नाम है मॉसचिप टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर मिलेगा आपको ये स्टॉक। आप देख सकते हैं फिलहाल एटी वन रुपीज़ पे यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा बीच बीच में सर्किट भी लगता है यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे एक साल के परफॉर्मेंस की बात करूँ, उससे अच्छा पाँच साल आप देख सकते हैं। ये देखिए पाँच साल परफेक्ट रहेगा, सिर्फ और सिर्फ गिरावट थी, बट यहाँ पे कुछ टाइम में आप देख सकते हो इतनी ज़बरदस्त रिकवरी आई कि कंपनी मतलब प्रॉफिट में आते हुए देखने को मिली। पाँच साल की बात करें तो कंपनी 87% डाउन था, कंपनी का बिजनेस कुछ खास चल ही नहीं रहा था, बट अभी सडनली semiconductor के शॉर्टेजेस हो गए तो एक साल में ही कंपनी ने चार सौ, सवा चार सौ परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे दिए हैं। सो जो लोगों ने भी दिमाग लगाया होगा semiconductor से रिलेटेड शेयर्स में थोड़ा बहुत भी यहाँ पे, तो उनको ज़रूर यहाँ पे फायदा यहाँ पे हो रहा होगा। नो डाउट ऐसे कंपनीज बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, आपका पैसा पूरी तरीके से जीरो भी हो सकता है अगर दाव गलत गया तो। अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे इतना कुछ खास नहीं है, कंपनी हमेशा टॉप लेवल पे जाने के बाद बड़ा प्रॉफिट बुकिंग दिखाती है। बट इस वक्त का जो सिनेरियो है दोस्तों वो कंप्लीट डिफरेंट है। जब से दो हज़ार एक से ये कंपनी स्टार्ट हुई तब से लेके अभी तक ये कंपनी का सबसे हाईएस्ट लेवल हम लोग को देखने को फिलहाल यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसके पीछे का रीज़न ही वही है दोस्तों, शॉर्टेजेस, semiconductor का एंड चिप का शॉर्टेजेस। जब भी किसी भी चीज़ का शॉर्टेज रहता है एंड डिमांड बढ़ जाता है तो मतलब वो कंपनियां मालामाल हो जाती है। सो वैसे अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप वन टू नाइन वन मतलब बारह सौ करोड़। इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों ये स्मॉल कैप कंपनी है, इसका भविष्य ज़बरदस्त बन भी सकता है या फिर बिगड़ भी सकता है। इस टाइप के कंपनीज यहाँ पे रहते हैं एंड इनके नंबर्स के ऊपर बहुत चीज़ें डिपेंड करती है। ये फिलहाल अभी तक जितना भी हम लोगों को भागते हुए देखने को मिल रहा है अभी तक पिछले तीन महीने में, न्यूज़ के बेसिस के ऊपर बहुत इसमें तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले, खास करके जब सरकार ने कहा है कि 76,000 करोड़ हम लोग semiconductor से रिलेटेड यहाँ पे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि इन कंपनीज में हम लोग को अच्छी तेज़ी देखने को मिली। आप देख सकते हैं मॉसचिप semiconductor से रिलेटेड उसका जो सिस्टम रहता है उससे रिलेटेड यहाँ पे बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अगर हम लोग इसी कंपनी को थोड़ा सा और अगर यहाँ पे लेकर चले जाए तो बहुत छोटी कंपनी है। अगर आप इसका मार्केट कैप ऑलरेडी मैं दिखा चुका हूँ, यस 1200 करोड़ है। क्वार्टरली रिजल्ट, सो रिजल्ट देख लेना धीमे धीमे करके यहाँ पे बढ़ रहे हैं, कोई बड़े रिजल्ट नहीं है। सेल्स की बात करें तो 24 करोड़, 27 करोड़, 29 करोड़, खर्चे भी उसी प्रोपोर्शनेट में, बट कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लेना लगभग 2.89 करोड़, 4.19 करोड़, अभी 5 करोड़। सो धीमे धीमे कंपनी में हम लोग को अभी सुधार होते हुए देखने को मिला है, जो कि अर्लियर क्वार्टर्स में इतने कुछ खास नहीं थे। कंपनी पहले तो हम लोग को माइनस में चलती हुई देखने को मिल रही थी, बट जैसे ही यहाँ पे मार्च की एंट्री हो गई, कोरोना की एंट्री हो गई एंड उसके बाद जो इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो बूम पकड़ा है उसके बाद इस कंपनी का बिजनेस देख लेना आपको कैसे ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो मॉसचिप इस कंपनी के ऊपर आप लोग जरूर फोकस रख सकते हो। अगर आप इसका पीएनएल भी देखोगे कितना ईजी है समझने के लिए, देखिए सिर्फ और सिर्फ आपको माइनस में फिगर्स दिख रहे हैं, कब से 2015, 16, 17 आप देख सकते हैं, ये देखिए 18, कुछ दम ही नहीं है कंपनी में। बट सडनली जाके अभी इन जो ये कंपनी जिस बिजनेस में काम करती है उसका डिमांड बढ़ गया, तो अभी इस कंपनी की ओर सभी लोग अभी फोकस रखना शुरू करने वाले। ये देखिए फर्स्ट टाइम मार्च 21 में बहुत सालों के बाद कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखाया एंड नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो 14 का भी प्रॉफिट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इसीलिए इस कंपनी के कल के दिन के नंबर्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाले हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे 55% प्रमोटर के पास है, कोई डीआईएस है ही नहीं इसमें, एफआईएस भी देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। एंड पब्लिक की बात करें तो 44%। सो बेसिकली अगर मैं बात करूँ सिर्फ प्रमोटर है इस कंपनी में एंड पब्लिक है, no F I S no D I S, तो रिस्की तो कंपनी है ही। इंस्टीट्यूशन पैसा किधर भी ऐसा नहीं फंसाते हैं, सोच समझ कर ही पैसा यहाँ पे लगाते हैं। सो हमारा काम यही है दोस्तों कि इस कंपनी को स्टडी करना। अगर आप इस कंपनी के रिजर्व्स को भी देखोगे तो यहाँ पे फिलहाल हम लोग को 57, 54, 55 ओके ओके रिजर्व्स देखने को मिल रहे हैं। कर्जे की बात करें तो 20 लाख, 18 लाख, 15 लाख का कर्जा थोड़ा कम होते हुए देखने को मिल रहा है। यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरिंग थोड़ा सा ज़्यादा है। एंड अगर कैश की बात करें तो ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, ये देख सकते हैं आप लोग दो ढाई करोड़ का कैश है। सो स्ट्रगलिंग वाली कंपनी इतना तो हम लोग कह सकते हैं। कंपनी का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी खास यहाँ पे पिछले 5 साल अगर आप देखोगे तो देखने को बिल्कुल भी यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला है। बट येस, ये एक ऐसा पॉइंट है semiconductor का जो इस कंपनी के दिन यहाँ पे पलट सकता है। तो इसलिए कल के दिन जो क्वार्टर थ्री के जो नंबर्स आने वाले इस कंपनी के, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाले। तो इसलिए हमारा काम है कि इस कंपनी के नंबर्स पढ़ना, इवन दो ये कंपनी के शेयर आपके पोर्टफोलियो में रहे या ना रहे, आप लोगों ने जरूर semiconductor के बाजार का अनुमान लगाने के लिए इस कंपनी को जरूर रडार के ऊपर सेट करके यहाँ पे रखना चाहिए। सो दोस्तों वीडियो को क्लोज करने से पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स, एडवांटेज वाले पॉइंट एंड कंपनी के कुछ डिसएडवांटेज वाले पॉइंट्स, प्रोज एंड कॉन्स जो हम लोग यहाँ पे बोलते हैं। तो ये देखिए कंपनी के पास अगर एडवांटेज वाला कोई पॉइंट है तो बस एक उम्मीद है कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कंपनी यहाँ पे आने वाले नंबर अच्छे यहाँ पे दिखा सकते हैं, इसीलिए जो semiconductor के जो शॉर्टेज है इसके लिए। एंड अगर आप लोग यहाँ पे नुकसान देखोगे तो बहुत सारी आपको लंबी लिस्ट मिलेगी, क्योंकि कंपनी फिलहाल ही हम लोग को पॉपुलर बनती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बहुत ही खराब परफॉर्मेंस अभी तक तो देखने को यहाँ पे मिला है। लोअर इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। उसी के साथ प्रमोटर ठीक है, उन्होंने एक परसेंट यहाँ पे हिस्सा किया, कम किया, इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बट बाकी की जितनी भी चीज़ें हैं और रिटर्न ऑन इक्विटी भी अगर हम लोग बात करें पिछले साल तक, वो हम लोग को बहुत ही ख़राब देखने को यहाँ पे मिला है। तो इसलिए ये आने वाले नंबर्स इस कंपनी के लिए अलग वे भी साबित यहाँ पे हो सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर आप लोग देखोगे कि इनका जो semiconductor का जो बिजनेस है उससे रिलेटेड अलग-अलग जो प्रोडक्ट इंजीनियरिंग रहते हैं वो और कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है, तो आप देख सकते हैं एरोस्पेस एंड डिफेंस में भी है, देन कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में है, ऑटोमोटिव तो इलेक्ट्रिक व्हीकल तो पॉपुलर ही है, medical and networking and telecommunication, यहाँ पे भी हम लोग को इस चीज़ का डिमांड फिलहाल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बहुत ही वाइड स्कोप है इस कंपनी से रिलेटेड, इसीलिए अगर मैं बात करूँ तो उम्मीद कुछ ज़्यादा ही है एंड इसीलिए उम्मीद के चलते इस कंपनी में पहले इतनी ज़बरदस्त बाइंग हुई है कि स्टॉक हम लोग को रिजल्ट के पहले ही यहाँ पे सर्किट में लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो उम्मीद के मुताबिक अगर नंबर आते तो नो डाउट ये सर्किट कंटिन्यू यहाँ पे रहने वाले, बट अगर ऐसा नहीं हुआ तो बिल्कुल हम लोग कह सकते हैं कि ये कंपनी में हम लोग को लोअर सर्किट भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो डिपेंड करती है कि कंपनी के कल के दिन यहाँ पे नंबर कैसे आने वाले उसके ऊपर। तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा, इस कंपनी को नोट करके रखना, कल इसके नंबर कैसे आए आने वाले उसको आप लोग देख सकते हैं। एंड और भी semiconductor से रिलेटेड मैंने कुछ आप लोगों को स्टॉक्स बताए हुए हैं, उनके ऊपर भी आप लोग स्टडी कर सकते हो, उन स्टॉक्स के ऊपर भी आप लोग फोकस बना के रख सकते हो, क्योंकि ये भी उन्हीं के कॉम्पिटिटर है, तो ये भी देखेंगे कि इनके नंबर्स यहाँ पे कैसे आने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे स्टडी करनी चाहिए, उसका जो आउटकम आता है उससे आप लोगों को बहुत कुछ चीज़ें सीखने को जरूर मिलेगी। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।